पहला स्टॉक जो अपी वाच्टिश में होना चाहिए वो है अशोक ली लैंड का अशोक ली लैंड मंडे की फॉल के बाद एक जोन में कंसॉलिडेट कर रहा है और इसके बाद ये जोन कंसॉलिडेशन की और नैरो हो गई है तो इसमें बॉक्स का ब्रेक आउट 70 के आसपास ह अगला स्टॉक जो आपकी वाच्टिश में होना चाहिए वो है अमाराजा बैटरी का अमाराजा बैटरी में मंडे से सेल आफ आना चालू हुआ था और इसमें टूजडे के सेशन में एक फेल्ड लो बनाके यहां पे हाईया लोस बनाए है और ये रैली कंटिन्यू हुई ह है और मुस्ट मंडे के हाई की तरफ तो यहां से हम यह एक्सपेट कर रहे हैं कि अगर मंडे का हाई निकल के 746 निकालते हैं तो इसमें प्रिवियस सेल आफ जोन जो थी उसका टागेट बनेगा सम्वेर राउंड 760-770 की जोन में अगला स्टॉक जो आपकी वाच्टिश म पॉप अप किया और उसके बाद इन लोस को प्रोटेक्ट करते हुए यहां पर एक हाईयर लो बनाया है तो कल के सेशन में यह एक्सपेट कर रहे हैं कि यह रैली जो यहां पर कंसॉलिडेट हो रही है यह इमेडियेटली 832 टेस्ट करेगी और 832 पे ऊपर सस्टेन करना चा बायो कॉन का बायो कॉन में मंडे के सेशन में फॉल आई थी और टूस्टे के सेशन में यह सीधा गैप आप ओपनिंग दिया और मिट सेशन इसने मंडे के हाईस को क्रॉस करके ब्रेक आउट दिया है और यह अल्मॉस्ट 410 का टागेट जो बना था उसको एचीव कर लिया अगर यह गैप अप खुलता है फोर्ड 18 के अराउंड और एक बेरिश रिजेक्शन देता है तो इसे शाट प्ले कर सकते हैं 405 के लिए अगला स्टॉक जोपी वाशिच में होना चाहिए वो है चोला फिनाइस का चोला फिनाइस में भी मंडे को करेक्शन आने के बाद से इसने एक शाप पुल बैक दीती उसके बाद एक फेल्ड लो बना है और यहां पे एक हायर लो बना है उसके बाद इसने यह स्विंग हाई को निकाला है तो इमेडियेटली यहां से कोई भी पुल बैक आता है 239 से 238 की जोन में और बुलिश रिजेक्शन मिलता है तो इसको बाई करना चाहिए फर टागेट ऑफ 251.90 जो अल्मोस्ट इसके स्विंग हाई स्विंग है अगला स्टॉक जो आपकी वाश्रिश में होना चाहिए वो है सिपला का सिपला में भी टूस्टे के सेशन में एक हायर लो फॉर्म हुआ था और उसके बाद यह अल्मोस्ट स्वि यह है यह इमेडियेटली 755 तक जा सकती है और अगर यह 761 के ऊपर निकलना चालू करती है तो इसमें पिछले स्विंग हाई सका टागेट बनेगा 790 के रहा हूं जो सिपला काफी बुलिश लग रहा है और वह फार्मा भी लग रहा है तो इस आप से एनेक्सिस डिविस ला आएगा तो यह लोवर लेवल स्ट्रेस्ट करने जाएगा मंडे के सेशन में ओपनिंग के साथ ही इसमें एक सेल आफ बना जिसने यह रेंज का लो तोड़ा और नीचे गया बट इमेडियेटली ट्यूस्टे के सेशन में यह उतना ही इकुली शाप रिवर्स किया और इस ब सकती है कोई भी डिप आपको मिले 3260 से 3299 के बीच में बुलिश रिजेक्शन मिलता है तो इमेडियेटली लॉंग्स प्ले कर सकते हैं अगला स्ट्राग जो आपकी वर्स्टिश में होना चाहिए वो है इस डिएफसी बैंक का इस डिएफसी बैंक में मंडे को शाप सेल आफ के बाद Tuesday में almost 85% recovery करके lower high बनाया था उसके बाद इसने इस low के अगेंस्ट higher lows बनाना चालू किया है और यहां से हम यह expect कर रहा है कि 1123 का level अगर वापस defend होता है बुलिश रिजेक्शन के साथ तो इसमें 1149 तक के target बनेंगे और उसके ऊपर यह 1190 तक भी जा सकता है लाश्ट करना चाहिए 70.35 तक के लिए डेली एंसे गंडेंट के लिए हमारे वीडियो को लाइक और शेयर करें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाएं दिस इस एंचिल एंट साइनी ओफ दे डे थैंक यू